आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक और holi special recipe जिसके बिना holi अधूरी है। तो फिर देर किस लिए करना, चलिए शुरू करते हैं बनाना। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए। इससे क्या होगा, जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँगी आपके पास इसका नोटिफिकेशन तुरंत पहुँच जाएगा। तो सबसे पहले आप एक चम्मच सेट कर लीजिए और उसी से हम सारी इंग्रेडिएंट्स को नापेंगे। यहाँ पे मैंने ले लिया है 4 चम्मच बादाम, 2 चम्मच पिस्ता, 2 चम्मच मगज के बीज, 2 चम्मच खसखस या पोस्तो और 2 चम्मच सौंफ, 1 चम्मच काली मिर्च, थोड़ी सी इलायची 8 से 10 जितना। इन सबको मिला लेते हैं। आप चाहे तो इसमें 2 चम्मच किशमिश भी मिला सकते हैं। अब थोड़े से पानी में हम 2 चुटकी जितना केसर भिगा देते हैं। अब हम इन सारे चीज़ों को पानी डाल के भिगो के रखेंगे। पानी हम इसमें इतना ही डालेंगे जिसमें कि सारी चीज़ें जैसे बादाम, पिस्ता वगैरह सारे इसमें डूब जाए और इसे हम ओवरनाइट सोक करेंगे, या तो कम से कम 8 घंटे के लिए इसे हमें ज़रूर भिगो के रखना है। मैंने इन सारे चीज़ों को ओवरनाइट सोक कर लिया था। अब देखिए इसका क्या हाल है, नट्स वगैरह सारे अच्छे से भीग चुका है। अब हम इसे मिक्सर में पीस लेंगे। इसके लिए हम एक मिक्सर जार लेंगे और इसमें इन सारी चीज़ों को हम डाल देंगे। हमने जो पानी में इसमें भिगोया था वो पानी भी हम इसमें डाल देंगे, क्योंकि इस पानी में भी सारे फ्लेवर है। अब हम इसमें केसर वाला पानी भी डाल देते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ जिसके बिना thandai का स्वाद बिल्कुल अधूरा है। मैं यहाँ पे डाल रही हूँ 2 चम्मच गुलकंद। अगर आपके पास गुलकंद अवेलेबल नहीं है तो आप इसमें एडिबल ड्राइड रोज़ पेटल्स भी डाल सकते हैं या तो फिर थोड़ा सा गुलाब जल। अब हम इन सब का एक फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। अगर ज़रूरत पड़े तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। लीजिए, पेस्ट हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इसका एक सिरप बनाएंगे जिससे कि आप इसे महीने भर स्टोर करके आराम से रख सकते हैं और पूरी गर्मी इसको इंजॉय कर सकते हैं। तो उसके लिए एक पैन में मैंने लिया है 2 कप चीनी। जो इंग्रेडिएंट्स हमने लिया है उसके लिए 2 कप चीनी काफ़ी है। अब हम इसमें डाल देंगे 1.5 कप जितना पानी। इसकी हमें कोई तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस इतना पकाना है कि चीनी अच्छे से घुल जाए। देखिए चीनी अच्छे से घुल गया है। अब हम इसमें तैयार किया हुआ पेस्ट को डाल देंगे, लेकिन उससे पहले आप फ्लेम को लो कर लीजिए और आप संभल के डालिएगा क्योंकि चाशनी गर्म है। आप इसमें सारे मिक्सचर डाल दीजिए और जो थोड़े बहुत जार में बचे हो उसमें थोड़ा सा पानी मिला के वो भी आप इसमें डाल दीजिए और इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम में लगातार चलाते हुए पकाएंगे। अगर आप हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो देखिए ये इस तरह से उफन के बाहर आ जाएगा।
तो इसलिए हो सके तो आप इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे ही पकाएं। इसे पकने में लगभग 15 से 20 मिनट का समय लगेगा। देखिए चाशनी अब धीरे धीरे गाढ़ा होने लगा है। अब हम इस स्टेज पे फ्लेम को बंद कर देंगे और ठंडा होने देंगे। देखिए ये इस तरह से हम चम्मच में लगा के देखेंगे, ये चम्मच को कोट कर रहा है, इसका मतलब ये परफेक्ट है। अब हम इसे एक साफ और सूखे कांच के बॉटल में हम इसे स्टोर करके रख देंगे। तो चलिए देखते हैं इससे हम thandai कैसे बनाएंगे। मैंने इसे एक कांच के बॉटल में स्टोर कर लिया है, लेकिन ध्यान ये रखना है कि ये बिल्कुल ठंडा हो जाए तभी आप इसमें स्टोर कीजिएगा। अब thandai बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 200 ml जितना ठंडा दूध लिया है। उसमें हम 2 चम्मच जो हमने thandai का मिक्सचर तैयार किया है वो मिला लेंगे। आप एक बार चेक कर लीजिएगा, अगर आपको मीठा कम लग रहा है तो आप इसमें 1 चम्मच thandai और मिला सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हम ग्लास में डाल देंगे। मैंने यहाँ पे एक ग्लास बनाया है, आपको जितनी ज़रूरत हो आप उस हिसाब से तैयार कर लीजिएगा। ऊपर से थोड़ा बादाम और पिस्ता के कतरन डाल के हम इसे सजा देते हैं। तो लीजिए, तैयार है हमारी holi special thandai की रेसिपी। आप इसे सिर्फ holi ही नहीं, पूरी गर्मी आप इसका मज़ा उठा सकते हैं। बस जब भी बनाना हो 2 चम्मच मिलाइए और ठंडे ठंडे thandai का मज़ा उठाइए। तो ये रेसिपी आपको कैसे लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.